तो दोस्तो आप अगर 10-11000 रेंज के अंदर आल राउंडर स्वार्ट फोन ढून रहे हैं आल राउंडर यानि कि जिस फोन का कैमरा बहुत ही अच्छा हो फोटो में क्लियारिटी देखने को मिले और बैटरी बाइस फोन बहुत ही अच्छा हो और अब मुकल सरमा ने टुटर पर टृट करके कानफर्म भी कर दिया है सादे सास अच्छ तो इस फोन के बारे में बहुत सारा लिक्स आया है जैसकि इस फोन की ऐस पेसिपकेस्टन के बारे में और लांच डेट के बारे में और ये सब कुछ मैं आप लोगों को इसी वीडिो में बताने बाला हूं तो चलिए वीडियो को start करते हैं आप इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिए तो start करते हैं इस फोन की camera से इसफोन की backside में इस पर codrear camera देखने होँ मिल जाये गा जिसका main primary shooter lens मिलने बाला है 64 Megapixel का जिसमें Sony का sensorius किया जाएगा और एक 8 Megapixel का ultra wide, 2 Megapixel का depth और एक 2 Megapixel का micro lens मिलने वाला है और अगर इस फोन की display का बारे में बात किया जाए तो इसमें आपको 6.5 inch का Full HD Plus 19 High Reps Rate का display देखने को मिलेगा जो कि एक IPS पैनल होगा और साथ साथ सेलफी के लिए 20 Megapixel का फंचोल फंच सेलफी camera मिलने वाला है तो यहाँ पर दोस्तों Realme Narjo 30 Pro का camera lens में थोड़ा सा changes किया गया है बाकि स्पोन की design बिल्कुल Realme Narjo 20 Pro के जैसा ही है तो चलिए और अब बात कर लेते हैं स्पोन की processor के बारे में तो दोस्तों आपको साथ पता होगा Realme का जादातर फोनों में MediaTek का chipset यूज किया जाता है और इसमें भी Helio G95 का chipset यूज किया गया है जो कि एक gaming processor है और low budget में अच्छा processor माना जाता है बागी फोन में 6GB RAM, 64GB internal storage, 8GB RAM, 128GB internal storage देखने को मिल जायाएगा तो आप कौन साथ लेना चाहेंगे आप मुझे को मने जरू बोलिएगा और भाई आर बहुत नहीं मैं इस वीडियो बनते हैं प्लीज सर इस वीडियो के एक एक लाइक जरू कर देना इस चैनल को साथ पर कहने का बाद बेल आइकन को जरू प्रेश कर लेना तो चलिए दोस्तो और आप बात कर लेते हैं इस पोन की बैटरी के बारे में तो दोस्तो इसमें भी आपको 4500 एमेज के बैटरी देखने को मिल जाएगा जो की 65 वाट का फास्ट जिंको सपोर्ट करता है और ये सेम बैटरी दोस्तो हमें रियलमी नाट जो 20 प्रो में देखने को मिला था उसी के साथ टाइप सी पोर्ट 3.5 एक और यो जाग भी देखने को मिल जाएगा और अब सबसे लास्ट में जान लीजिए इसपोन की प्राइस के बारे में और लाँच डेट के बारे में तो दोस्तो रियलमी का ए नया स्मार्टफोन 3 वेरेंड में लाँच हो सकता है इस phone का जो सबसे lowest variant होगा उसका starting price हो सकता है 13,000 से और इस phone का जो higher variant होगा यानि 5G वाला variant होगा यहां दोस्तो 5G variant भी launch हो सकता है ऐसा news मिल रहा है लेकिन अगर 5G variant आया तो processor A नहीं मिलेगा पोसेसर में changes देखने को मिलेगा और जिसका price हो सकता है लगबग 20,000 के आसपास तो यहां पर लगबग 13,000 range के अंदिर ही आपको देखने को मिल जाता है 64 megapixel का quarter air camera, 19 high-reps rate का display, 20 megapixel का phone cell camera and 65 watt का fast charging का support तो यहां पर दुस्तों कहीं न कहीं realme का एन नया smartphone भैल फर्मानी हो सकता है हम सभी के लिए और अगर इस phone की launch date के बारे में बात क्या जाए तो जैसे कि आप लोग देख सकते हैं मुकुल सर्माने साब साब mention कर दिया है जानुआरी यानि की next month 2020 on में launch हो जाएगा बाग इस phone के बारे में जैसे मुझे और update मिलता है मैं आप लोग को सबसे पहले बताऊंगा तो इस चैनल को सबसे करने को बाद बेल आइकन को प्रेस करकर रखिए और आपना अगर इस वीडियो का अभी तक लाइक नहीं किया है तो प्लीज एक एक लाइक कर दीजिए